जिए क्वेटें साफ of्थाइब करें क्योंता वें क्यों पर चाहिए इंडा मंद पूंधे शीम्ले कॉइच दावह अपनेuğल में और आज है आज आसदेड अरहें सुर्या सॉस है थोड़ा साग विनीग है आप चाहें तो एड चरी सॉस का भी इसतेमाल कर सकते हैं तो चलिए एक माइश को करते है एक खाइब में थोड़ा सा थेल ले लें लगबग एक चप मच्के लगबग तेल लें और जैसा कि मैंने बताया आपको जो चाइनीज कुकी नहीं होती है वो हमेशा क्लें को हाई रखें और इसमें जो वेजटेबल्स का हम इस्तवाल करते हैं उनको पूरा कुक नहीं करना है और वो पुड़ा क्रिस्प रहना चाहिए तब ही उसका विज़ा आपता है तो जड़ नहीं कटा हुआ ब्रक लगबग एक चम्मच दाल देया साथ में ही डाल देया लगबग एक चम्मच ही लस्सन अब इसमें एड़ करेंगे कैबेच और आसा कैबेच लगबग तीज़ा चम्मच और इसको सॉस करना है कैबेच तॉस करने ये बार इसमें एड़ करना है कैप्सिकम लगबग 2-5 चम्मच कैप्सिकम और तॉस करना इसको भी और अब इसमें डालें थोड़ा सा नमक चाथ में डालेंगे थोड़ी सोया सॉस ज़बग एक चम्मच सोया सॉस दाल रहा है और थोड़ी सी चिली सोस और अब इसमें एड़ करने के थोड़ा सा ब्लैक पैपल पावडर एक चुक्की साथ में तोड़ा सा ब्लैक अब इसमें खटात लाने के लिए कुछ मून्दागी डालनी हमें और इसको टॉस करें और तॉस करने के बद यह जो तंडा है इसको एस्परेल से आप फोलें और फोड़ के इसको को मिक्स करना है फार्स ती यह अंडा डाला मैंश के अंदर और इसको एक से मिक्स करने और इसको पर एक से जुसरा अंडा भी डाल जेते इसमों अब नालके तो मिक्स करना है अब इसमें एड़ करेंगे हैं ये कुप्ड राइस और इसमें को मिक्स करें मिक्स करनेके और थोड़ा टॉस कर ले अच्छी तर yay शेये और अब 건ra दासा और नमक साथ में स्प्रिंग ँर्डेल नभी अध करेंगे लिए ना इप बार इसमेंक अब् starting hal snap और निक्स करने के बाद फ्लेम करें बन और तयार है आपका बहुत ही संदर एग फ्राइड राइस है नाजना जरूर ट्राइट लिजाएगा